भाई और भेनों, 21 सदी के भारत के लिए पानी की परियाप्त उपलब्दता बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर है। पानी हर घर, हर खेत की जरूरत तो है ही, जीवन के अर्थेववस्ता के हर पहलू के लिए ये बहुत जरूरी है। आज जब हम तेज गती से विकास की बात कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, तो ये वाटर सिकुरिटी के बिना, प्रभावी वाटर मेनेजमेंट के बिना संभवी नहीं है। भारत के विकास का विजन, भारत की आत्मनिर्भरता का विजन, हमारे जल स्रोतों पर निर्भर हैं, हमारी वाटर कनेक्टिविटी पर निर्भर हैं। इस बात की गंबीरता को समझ कर, दसकों पहले हमें इस दिशा में पहुत कुछ करने की ज़रूत थी, और मैं आपको गुजरात के अनुभव से कहता हूँ, अगर हम योजनाब अब्द तरीके से, जन भागे दारी के साथ, पानी बचाने की पहल करेंगे, तो हमें पानी समस नहीं लगेगी, पानी हमें पैसों से भी जादा किमती ताकत के रुप में उभर करके आएगा, ये काम बहुत पहले होना चाहिए था, लेकिन दुर्भाग्य से, जितनी मात्रा में होना चाहिए, जितने व्यापक स्वरूप में होना चाहिए, जन जन की भागीदारी से होन चाहिए, उसमें कहीं न कहीं कमी रह गई, नतीजा ये, कि जैसे जैसे भारत विकास के पत पर बढ़ रहा है, जल संकड की चुनोती उतनी ही बढ़ती जा रही है, अगर देश ने पानी की बचत पर ध्यान नहीं दिया, पानी का दोहन नहीं रोका, तो आने वाले दसकों में स्थिती बहुत ज़्यादा बिगड़ जाएगी, और हमारे पुरवजों ने हमें पानी दिया है, ये हमारी जिम्मेवारी है, कि हमारी आगे वाली पीड़ी को हमें पानी सुरक्षित दे करके जाना चाहिए, इससे बड़ा कोई पुन्य नहीं है, और इसलिए हम ताय करें, कि हम पानी को बरबाद नहीं होने देंगे, हम पानी का दुर्प्योग नहीं होने देंगे, हम पानी के साथ पवित्र रिस्ता रखेंगे, ये हमारी पवित्रता पानी को बचाने के लिए काम आएगी, ये देश की वरतमान पीडी का दाइत्व है कि आने वाली पीडियों के लिए अभी से अपनी जम्मेदारी निभाएं